आप सबका स्वागत है तो आज हम बनाएंगे एक ब्रेक्फस्ट रेसिपी यानि की इडली के बैटर से बने हुए आप पे तो आएए देखते हैं कैसे बनते है यहाँ पर मैंने इडली का बैटर लिया है इसमें हम 3-4 मीडियम साइज की प्यास को बारिक बारिक चौप करके आड़ करेंगे अब इसमें जाएगे दो मीडियम साइज के बारिक चौप किये हुए टमाटर तीन से चाल हरी मिर्च को मैंने बारिक चौप किया है वो भी इसमें आड़ करेंगे हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से आड़ कीजिएगा अब इसमें जाएगा हरा ध जायेगा, इसे हम ओयल या बटर से ग्रीस कर लेंगे। अगर आप इसे बटर से ग्रीस करेंगे तो अप्पे का टेस्ट काफी एन्हाइंस हो जायेगा। अब हम इस बैटर को अपवे के मोल्ड में डालेंगे फ्रेंड आम एक बात का दियान रखना है कि जब भी हम इस बैटर को मोल्ड में डालेंगे फ्लेम बिल्कुल लो होनी चाहिए आप अगर चाहे तो इस बैटर में अपनी पसंद की कोई भी वेजीज आड़ कर सकते है जैसे की गाजर, शिमला मिर्च मोल्ड को पूरी तरीके से फिल करने के बाद अब हम इसके उपर ढखकन ढखके इसे कम से कम 5 मिनिट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे लगभग 5 मिनिट हो चुके है, आईए अब इसे चेक कर लेते हैं ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से राइज हो चुके है, इसका मतलब ये है कि अब हम इसे पलट सकते है एक स्क्यूवर की मदद से हम इसे पलटेंगे उपर से थोड़ा सा बटर ज़रूर अड़ कीजिएगा और इसे लेड लगा कर कम से कम 5 मिनिट फिर से हम पकाएंगे तो यहाँ पर देखिए हमारे अपपे जो है वो बिल्कुल रेडी है अब हम इसे निकाल देंगे इडली के बैटर से आपने मसाला डोसा और इडली सांबर तो बनाया होगा लेकिन यह वर्जन जो है अपपे का यह ज़रू ट्राइ कीजिएगा यह बहुत ही टेस्टी बनता है यह एक बहुत ही हेल्दी ब्रेकफस्ट है आप अगर चाहे तो इसे बच्चों के टिफिन में भी दे सकते है यह एक बहुत ही जटपट से बन जाने वाली रेसिपी है सिंपल और इजी ब्रेकफस्ट की यह रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को जरूर सबस्क्राइब कीजिएगा अल्ला हाफिज दुआओं में याद रखिएगा